ग्वालियर में मिलने बुला एक एमार मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव ने अपनी असेस्टेंट से दुशकर्म की वारदात को अंजाम गिया। घटना हजीरा थानशित्र के कांच में सित महक फार्मेसी की है। आरुपी ने महला को दोस्ती के जाल में फसा कर उसके साथ दुशकर्म किया। साथी बदनाम करने की धंकी दे कर पती से तलाक लेने के लिए ब्लैक मेल किया। गटना की शिकार पीरत महिला ठाने पहुंच की और इस मामली की शिकायत पुलस से की महिला की शिकायत पर मामला दर्श कर पुलस ने जांच शुरू कर दी हैं फिलाल आरूपी फरार है हजीरा के गौसपुरा नमबर दो निवासी 28 वर्षी है महिला ने शिकायत की कि महकब फार्मेसी में बतोर असिस्टेंट की रूप में वो काम करती है कुछ समय पहले उसकी मुलाकात राहुल धाकडे निवासी आगरा से हुई राहुल धाकडे कंपनी में अमार है साथ में काम करने के कारण उसकी बाद सीथ होने लगी कुछ सिन पहले राहुल ने सुब्भा नौ बजे अपने ऑफिस उसे बुलाया जहां पर उसने उससे धंका कर दुशकं की वारदात को अंजाम दिया जब उसका वरूत किया तो बच्चों को मालने की धंकी दी पीड़त महला ने पुलस को बताया कि आरूपी उसे बतनाम करने की धंकी दे कर पती को तलाक लेने के लिए लगातार दबाब बना रहा है पूनम कुसवा महला है जिसके मैक फार्मेंची में काम करती थी काचपील में उसी कंपनी में राहूल दाकरे नाम का लड़का एमर था जिसने उसके साथ दोस्ती कर ली और फिर उसको बहला फुसरा के अपने ऑपिस में बुलाया बारा फरवरी को और ऑपिस में उसके साथ गलत काम किया पलाता किया मैक फार्मेंसी में ये लड़की साइका के रूप में काम करती थी उसी कंपनी में राहूल दाकरे एमर था तो दोनों अधर ही एक साथ जॉब करते थे उसी समय इनकी दोस्ती हो गई थी और इनकी आपस में बाच्चित होने लगी थी उसी का फायदा उठा के इसने उसको ब झाल